स्वागत है आप लोगों को मेरे चैनल में। आज की रेसिपी लेकर आई हूँ paneer pasta रैप। अगर वीडियो आप लोग को अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो आइए हम बनाते हैं paneer pasta रैप। यहाँ पर मैंने एक बॉल ले लिया है। हम आटा लगाएँगे तो इसके लिए मैंने जो है एक कटोरी मैदा लिया है। अब इसी कटोरी से मैंने एक कटोरी आटा डाल ले लिया है, गेहूँ का आटा है ये। अब इसमें हम थोड़ा सा रिफाइंड डाल लेंगे, दो चम्मच करीब, और इसमें हम डालेंगे एक कटोरी दही, थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक दे देंगे और बेकिंग सोडा जो है थोड़ा सा डाल देंगे करीब आधा चम्मच, और इन सबको हम मिक्स करेंगे। दही देने से क्या होता है, हमारा जो रोटी हम बनाएँगे वो सॉफ्ट बनेगा, तो इसीलिए मैंने जो है थोड़ा सा दही दे दिया है। अब हम अच्छे से अच्छे से जो है इसको आटा गूंद लेंगे। थोड़ा सा पानी, ये पानी नॉर्मल पानी है, गर्म पानी मैंने नहीं लिया है। और आटा लगा के हम पहले तैयार कर लेंगे। देखिए आटा हमारा रेडी हो चुका है, तो इसको मैं ढक के जो थोड़ा देर साइड कर देती हूँ। और यहाँ मैंने एक प्लेट ले लिया है और इस तरह से मेरे पास थोड़ा कद्दूकस करने वाला तो वो ले लिया है। और पनीर को हम ग्रेट करेंगे पहले। पनीर को मैंने ग्रेट कर लिया है। अब इसमें हम डाल देंगे नमक। नमक आप स्वाद अनुसार लें, चिली फ्लेक्स, ऑरिगेनो, जीरा पाउडर, चाट मसाला पाउडर। अब इसमें हम डालेंगे प्याज। थोड़ा सा लहसुन को मैंने छील के जो है मही मही काट लिया था, अदरक का थोड़ा सा काट के डाल दिए और इसमें हम डाल दिए हैं धनिया पत्ता। इस सबको मिक्स करना है। हमें टिक्की बनाना है। टिक्की हम ज़्यादा मोटा नहीं बनाएंगे तो रैप करने में दिक्कत आ जाएगी, इसीलिए पतला पतला टिक्की बना के इस तरह से रख लें। यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई रख दिया गरम करने के लिए। इसमें हम डालेंगे करीब दो चम्मच तेल। ये रिफाइंड है, आप सरसों तेल जो पसंद करते हैं वो डाल दें। अब हम इसमें डालेंगे प्याज। अब हम इसमें डालेंगे अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची जो मैंने पहले से ही काट के रखा हुआ था। तीखा आप लोग जो है अपने हिसाब से ले सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे बीन्स, गाजर, शिमला मिर्च, पत्ता गोभी। आप लोग जो सब्ज़ी और पसंद करना चाहते हैं वो आप डाल सकते हैं इसमें, जो आप लोग खाना चाहते हैं। मटर, गोभी, मैंने ये सब्ज़ी सब डाल दिया है। अभी इसमें हम ऐड किए हैं नमक। नमक हम दिए हैं थोड़ा सा, क्योंकि इस नमक देने के बाद सब्ज़ी हमारा थोड़ा जल्दी पकने लगता है। बस सब्ज़ी हमको इसी तरह से भूनना है, ज़्यादा नहीं भूनेंगे। सब्ज़ी हमारा भून चुका है, क्योंकि पास्ता में थोड़ा सब्ज़ी कच्चा रहता है तो ज़्यादा अच्छा रहता है। ये सब्ज़ी जो है फिफ्टी परसेंट पका है, फिफ्टी परसेंट कच्चा है। इसमें मैंने डाला है सोया सॉस और चिली सॉस। अब हम इसमें डालेंगे टोमेटो केचप दो चम्मच।
अब हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच जो है रेड चिली सॉस जो आता है वो हम डाल लेंगे। अब हम डालेंगे शेजवान चटनी एक चम्मच। ये वाला शेजवान चटनी मैंने यूज़ किया है, ये बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। अब हम इसमें डाल देंगे पास्ता। पास्ता को मैंने थोड़ा ज़्यादा बॉयल किया है क्योंकि रैप करने में फिर दिक्कत आ जाएगी, तो इसीलिए पास्ता को जो है जब भी आप पकाएँ थोड़ा ज़्यादा, खासकर रैप के लिए थोड़ा ज़्यादा आपको इसको जो है पकाना पड़ेगा। और इसमें मैंने अभी डाला है हरा वाला प्याज और पास्ता हमारा बन के रेडी है। बिल्कुल हमें इसी तरह से जो है पास्ता को रखना है। और आटा हमारा सेट हो चुका है तो मैं क्या करूँगी, पहले हमें रोटी जो बनाना है उसके लिए मैं आटा ले लेती हूँ। तो आप जितना बड़ा जो है रोटी बनाना चाहते हैं उस हिसाब से आटा का एक लोई ले लें। और इसमें थोड़ा सा मैदा छिड़केंगे। और ये वाला जो रोटी होता है वो थोड़ा बड़ा बनता है क्योंकि रैप करने में थोड़ा सा हमें बड़ा रोटी का ही यूज होता करना है इसीलिए। तो यहाँ पे मैंने जो है बड़ा रोटी बनाना शुरू कर दिया है। जितना बड़ा आपका तावा हो उस हिसाब से आप रोटी बना सकते हैं। बच्चे को ये बहुत पसंद आता है और अभी ये बहुत चला हुआ है। और मेरा तावा गर्म हो चुका है तो मैंने जो है इस पर डाल दिया है। इसको हम ज़्यादा देर नहीं पकाएंगे, अगर हम ज़्यादा पकाएंगे तो फिर हम रैप अच्छे से नहीं बना पाएंगे। तो इसको जो है हल्का हाथों से ही इसको ज़्यादा मतलब दबाना नहीं है, हल्के हल्के दबाना है। और इसको बीच से हम फोल्ड कर देंगे इसको चार फोल्ड में। इससे क्या होगा, जो डिज़ाइन बन जाएगा ना तो हमें रैप करने में आसानी होगी। और इस तरह से देखिए इसको दबा दबा के रखते जाना है। और हम क्या इधर जो है सॉस बना लेंगे पहले, तो उसके लिए मैंने लिया है एक चम्मच शेजवान चटनी और यहाँ पे मेयोनीज लिया है। इन दोनों को अच्छे से मिक्स करेंगे। इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। आप इसका फ्लेवर जो है मतलब ब्रेड पे भी डाल के खा सकते हैं, बहुत अच्छा लगेगा ये सॉस। अब हम क्या करेंगे, एक पिज़्ज़ा कटर से इस रोटी को जो है बीच से काट देंगे थोड़ा सा और हम इस पर सॉस लगा देंगे। एक तरफ सॉस लगा देंगे, एक तरफ हम जो है पनीर का जो मैंने टिक्की बनाई है वो डाल दूँगी। उसके ऊपर मैं डाल दूँगी टमाटो और थोड़ा सा जो मैंने प्याज काट के रखा है वो। एक तरफ हम पास्ता डाल देंगे। और मैंने थोड़ा सा जो है कॉर्न था मेरे पास तो मैंने उसको भी बॉयल करके रखा हुआ था। ये ऑप्शनल है लेकिन देंगे तो अच्छा लगेगा। और इसके ऊपर मैंने डाला है पनीर। आप पनीर की जगह जो है चीज़ का यूज़ कर सकते हैं। अभी मैंने डाला है चिली फ्लेक्स, ऑर्गेनो।
अब हम इसके ऊपर जो है अमूल चीज़ को जो है थोड़ा सा ग्रेट करके डाल देंगे। आप चाहे तो मोजरेला चीज़ जो आता है वो भी आप डाल सकते हैं। और हम इसको आराम आराम से इसको हम रैप की जो है फोल्ड करेंगे। और ये देखिए मैंने फोल्ड कर लिया है। आप चाहें तो नॉन स्टिक का तवा जो रहता है उस पर भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मेरे पास जो है इस तरह से ग्रिल था तो मैं इसमें जो है इसको सेक रही हूँ। आप चाहे इसमें बटर या घी जो खाना पसंद करते हैं वो डाल दें। और ये थोड़ा सा गर्म है तो मैंने इसको हाथ से ही पलट दिया है। और देखिए हमारा जो है ये बन के रेडी है पास्ता पनीर रैप। और इसी तरह से हम सारा बना लेंगे। अगर आप लोगों को मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें और हमें बताएँ कि आप लोगों को कैसा लगा मेरा ये वीडियो।